दोस्तों, अगर आपको इस दुनिया में मौजूद अनोखे क्रिएचर्स के बारे में पूछा जाए तो आपके दिमाग में भी तरह तरह की तस्वीरें आने लगेगी। लेकिन अगर आपसे ये सवाल किया जाए कि आपने किसी ऐसे एनिमल को देखा है जो इनविजिबल होते हैं, तो ये सवाल सुनकर आपके भी दिमाग चकरा गए होंगे। आप भी सोचने पर मजबूर हो गए होंगे कि भला ऐसा भी एनिमल होता है क्या। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको ऐसे ही बारह एनिमल्स के बारे में बताएंगे जिनकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी, और साथ ही ये भी बताएंगे कि ऐसे एनिमल कहाँ पाए जाते हैं और ये किस तरह से जिंदा रहते हैं। तो दोस्तों, बने रहे इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज हम आपको एक ऐसी दुनिया की सैर करवाने वाले हैं जो आपकी सोच से परे होंगे, जहां पर ऐसे एनिमल पाए जाते हैं जो आपके आंखों के सामने होते तो जरूर हैं पर वो आपको दिखाई नहीं देते। तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो की शुरुआत करते हैं। Number twelve, eastern screech owl. अब जरा आप इस वीडियो क्लिप को देखिए, इसे देखकर आपको सच में झटका लगा होगा कि भला ऐसी आंखों वाला पेड़ भी होता है क्या। तो जरा एक मिनट ठहरिए मेरे दोस्त, ये कोई आंखों वाला पेड़ नहीं बल्कि इस पेड़ पर बैठा एक उल्लू है जिसे ईस्टर्न स्क्रीच ऑल के नाम से जाना जाता है। इसकी खासियत ये होती है कि ये जब कोई सूखे पेड़ पर बैठता है तो खुद को ये इस तरह उसमें छुपा लेता है जिसमें सिर्फ इनकी आंखें ही नजर आती है, और भूल से अगर ये अपनी आंखें बंद कर ले तो ये पूरी तरह से इनविजिबल होकर दूसरे जानवरों को भी चकमा दे सकता है। और ऐसी स्थिति में किसी के लिए भी ये बता पाना मुश्किल हो जाता है कि ये सिर्फ पेड़ है या फिर पेड़ पर बैठा कोई उल्लू है। अब बात करें इसके रहने की, तो सूखा पेड़ इसके सबसे पसंदीदा बसेरा होते हैं क्योंकि ये सूखे पेड़ में खुद को आसानी से छुपा लेता है। Number eleven, leaf tailed insect. दोस्तों, आंखें फाड़ कर देखिए इस वीडियो क्लिप को, इसे देखकर आप भी जरूर ही दंग रह गए होंगे। आपको लग रहा होगा भला पत्ता भी कभी डांस कर सकता है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि ये ना तो कोई पत्ता है और ना ही ये डांस कर रहा है, बल्कि ये पत्ते के आकार में एक अनोखा जीव है जिसे हम लीफ टेल्ड इंसेक्ट के नाम से जानते हैं। दरअसल ये कीट जंगल में रहने वाले कई जानवरों के पसंदीदा भोजन होते हैं, इसीलिए लीफ टेल्ड इंसेक्ट अपनी सुरक्षा के लिए इस तरह के पैतरे आजमाते हैं। अपने ऊपर खतरा महसूस करते ही ये क्रिएचर खुद को फ्रीज कर लेते हैं जिससे कि कोई इन्हें पहचान ही नहीं पाए। अगर बात करें इनके खाने पीने की, तो ये पेड़ों पर लगे फलों को खाकर ही अपना गुजारा करते हैं। अगर बात करें उनके रहने की, तो ये क्रिएचर अपना पूरा जीवन पेड़ पर ही गुजार देते हैं। Number ten, oak leaf butterfly. दोस्तों, जब आप किसी गार्डन में घूमने जाते हैं तो अपने आसपास कई तरह के कलरफुल बटरफ्लाई को उड़ते हुए देखते होंगे, लेकिन इस क्लिप को देखने के बाद अगर आपसे कोई पूछे कि ये क्या है तो आपका एक ही जवाब होगा कि ये एक पत्ता है। मगर ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये कोई पत्ता नहीं बल्कि एक बटरफ्लाई है जिसका नाम है ऑक लीफ बटरफ्लाई, जो आमतौर पर देखने में तो एक सूखा हुआ पत्ता ही लगता है, लेकिन ये तितली अंदर से बहुत ही रंगीन होती है। जंगलों में इनको ढूंढना काफी मुश्किल भरा काम होता है क्योंकि ये बटरफ्लाई आम बटरफ्लाई नहीं होता है। अगर बात करें इनके रहने की, तो ये नेपाल, भूटान, थाईलैंड और वियतनाम जैसे देशों में पाई जाती है। Number nine, pygmy sea horse. दोस्तों आमतौर पर समुद्र में जितने भी छोटे क्रिएचर्स होते हैं इनका सर्वाइवल काफी कठिन होता है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कोई भी बड़ा समुद्री एनिमल इन्हें बड़ी आसानी से अपना शिकार बना सकते हैं। पिग्मी सी हॉर्स भी एक बहुत ही छोटा समुद्री क्रिएचर्स हैं जिनका आकार लगभग दो सेंटीमीटर जितना होता है। लेकिन पिग्मी सी हॉर्स की सबसे बड़ी खासियत यह है कि ये जरूरत के हिसाब से अपना कलर बदलने में माहिर होते हैं, जिस कारण से कोई इंसान तो दूर कोई जानवर भी इनको आसानी से नहीं देख पाते हैं। पिग्मी सी हॉर्स आमतौर पर जापान, इंडोनेशिया और नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। Number eight, Leptocephalus. शीशे की आकार में दिखने वाला ये क्रिएचर्स लेप्टोसेफेलस के नाम से जाना जाता है। ये ऐसी समुद्री क्रिएचर्स हैं जो खुद को छुपाने में सबसे ज्यादा एक्सपर्ट होता है। ये जीव जब अंडे से बाहर निकलते हैं तो इनका शरीर पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट हो जाता है, जिसकी वजह से ये दूसरे समुद्री एनिमल्स को आसानी से दिख नहीं पाते और ऐसी हालत में ये दूसरे समुद्री एनिमल के जानलेवे हमले से खुद को आसानी से बचा लेते हैं। लेप्टोसेफेलस अंडे से निकलने के बाद तीन महीने तक ऐसे ही इनविजिबल रूप में रहते हैं और जब इन्हें ये एहसास हो जाता है कि अब ये अपनी हिफाजत खुद कर सकते हैं तो ये अपने असली रूप में आ जाते हैं। अपनी बॉडी को सिचुएशन के हिसाब से बदलने का हुनर इन्हें नेचुरल रूप से मिलता है, जिसका बखूबी इस्तेमाल करके ये क्रिएचर काफी लंबे समय तक जिंदा रहते हैं। Number seven, great tree frog. ये फ्रॉग की एक ऐसी प्रजाति है जो आमतौर पर पेड़ों पर रहना ही पसंद करते हैं। ग्रेट ट्री फ्रॉग अपने बॉडी के कलर को बदलने में भी काफी माहिर होते हैं। अपनी जान पर खतरा महसूस होते ही ये अपने रंगों को बदलकर ट्री के कलर जैसा बना लेते हैं, जिससे कोई इसे देख ही नहीं पाता। ये आमतौर पर अमेरिका और साउथ ईस्टर्न कनाडा में पाए जाते हैं। इनका कलर व्हाइट, ग्रे और ब्राउन भी होता है और इनके साइज की बात करें तो ये लगभग दो सेंटीमीटर जितना होता है। Number six, the buff tip moth. अब इस क्लिप को देखकर आप सोच रहे होंगे कि ये कोई लकड़ी का टुकड़ा है, तो ऐसा सोचने की आप भूल कर रहे हैं, क्योंकि ये कोई मामूली लकड़ी का टुकड़ा नहीं बल्कि ये बफ टिप मोथ नाम का एक क्रिएचर है और ये दुनिया के सबसे ज्यादा इनविजिबल क्रिएचर्स में से एक है और यही वजह है कि इस पर जल्दी किसी इंसान की नजर नहीं पड़ती। दी बफ टिप मोथ ज्यादातर जंगलों और गार्डन में ही पाए जाते हैं और ये जून जुलाई के महीने में ज्यादातर दिखाई देते हैं। अगर बात करें इनके रहने की तो बफ टिप मोथ ज्यादातर पेड़ों के अंदर छुपकर ही रहना पसंद करते हैं। Number five, leaf tailed gecko. दोस्तों अब जरा लीफ टेल्ड गेको को भी ध्यान से देखिए। इसके पास भी खुद को किसी से छुपाने का गजब का हुनर होता है। खुद को किसी पेड़ पर इस कदर विराजमान कर लेती हैं कि बड़ा से बड़ा एक्सपर्ट को भी इसे पहचानने में धोखा हो जाता है। लोगों को ये तय कर पाना काफी मुश्किल हो जाता है कि ये पेड़ पर लटका हुआ कोई सूखा पत्ता है या कोई क्रिएचर पेड़ पर आसन जमाए बैठा है। ये अजीब से दिखने वाले लिजर्ड मेडागास्कर आइलैंड पर पाई जाती है। इतना ही नहीं, ये लिजर्ड के पास माहौल के हिसाब से अपने बॉडी कलर को बदलने की भरपूर काबिलियत होती है। अब बात करें इनके खाने पीने की, तो ये छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों को खाकर ही अपना गुजारा करते हैं। Number four, pink winged stick. दोस्तों, इस धरती पर बहुत सारे ऐसे क्रिएचर्स भी हैं जिनकी बॉडी का कलर पेड़ के पत्तों या शाखाओं की तरह मिलता जुलता होता है। पिंक विज्ड स्टिक भी ऐसा ही एक अनोखा क्रिएचर है और इसकी खासियत यह है कि ये किसी भी जगह पर इनविजिबल हो सकता है। इसके साथ ही इसमें एक और खासियत होती है कि जब इसे अपनी जान के ऊपर खतरा महसूस होता है तो ये कुछ इस कदर एक्टिंग करने लगते हैं कि मानो ये मर गए हों और मरे हुए क्रिएचर की तरह चुपचाप पड़े रहते हैं। पिंक विज्ड स्टिक ज्यादातर साउथ चाइना, ऑस्ट्रेलिया और मेडागास्कर जैसे देशों में पाए जाते हैं। Number three, mossy frog. अब बात करते हैं मॉसी फ्रॉग के बारे में, लेकिन इससे पहले जरा इस प्लांट को देख लीजिए। इसे मॉसी प्लांट के नाम से जाना जाता है और ये प्लांट पानी वाले जगह पर देखने को मिलता है। मॉसी फ्रॉग को भी ये नाम इसी प्लांट की वजह से मिला है क्योंकि ये क्रिएचर इस तरह के प्लांट में खुद को आसानी से छुपा लेते हैं। अगर आपका सामना कभी मॉसी फ्रॉग से हो जाए तो यकीन मानिए आप भी इसे पहचानने में धोखा जरूर ही खा जाएंगे, क्योंकि ये मॉसी फ्रॉग है या किसी प्लांट का टुकड़ा। ये हम आपको बता दें कि ये मॉसी फ्रॉग नाम का क्रिएचर ही है जो खुद को मॉसी प्लांट और बाकी कई तरह के जंगली प्लांट्स के बीच खुद को इस तरह से छुपा लेता है कि इंसान के लिए ये फ्रॉग है या फिर प्लांट, ये अंतर कर पाना काफी मुश्किल हो जाता है। मॉसी फ्रॉग का आकार करीब पाँच से छह सेंटीमीटर जितना होता है और ये ज्यादातर वियतनाम में पाए जाते हैं। Number two, octopi. अब जरा इस विचित्र क्रिएचर को देखिए जिसे समुद्री क्रिएचर्स में बहुत ही खतरनाक एनिमल्स माना जाता है। ऑक्टोपाई ऑक्टोपस है तो आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इस क्रिएचर के पास भी माहौल के हिसाब से अपना रंग बदलने की कमाल की काबिलियत होती है जो उसे नेचुरल रूप से प्राप्त होती है। यूं तो ऑक्टोपस गहरे भूरे रंग की होता है, लेकिन ये अपने ऊपर किसी तरह के खतरा महसूस करने पर खुद के रंग को उस जगह के हिसाब से बदल लेता है जहां ये मौजूद होता है। Number one, willow ptarmigan. दोस्तों, इस धरती पर कई तरह के बर्ड्स पाई जाती है, लेकिन विलो टार्मिगन नाम के बर्ड काफी अलग, यूनिक और अट्रैक्टिव होती है। इनका कलर प्योर व्हाइट होता है, जिसकी वजह से सर्दी के मौसम में इस बर्ड को देख पाना काफी मुश्किल हो जाता है। इस बर्ड का कलर इतना ज्यादा व्हाइट होता है कि ये बर्फ में बैठने के बाद बिल्कुल भी नजर नहीं आता और पूरी तरह से इनविजिबल हो जाता है। ये बर्ड खास तौर पर नॉर्थ अमेरिका में पाई जाती है। इसका साइज करीब एक फीट जितना होता है और इनका वजन करीब आधे किलोग्राम जितना होता है। तो दोस्तों, आज के